नमस्कार। एचपीएससी ने Haryana civil service judicial examination की नोटिफिकेशन जारी कर दी है और जो भी एस्पिरेंट्स लंबे समय से इन वैकेंसीज के इंतजार में थे, हरियाणा में जज बनने के लिए उनके सामने गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और ये अपॉर्चुनिटी को गोल्डन कहने का मकसद इसलिए भी क्योंकि 174 वैकेंसीज के अगेंस्ट रिक्रूटमेंट की जाएगी इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के अंदर। सो, आज के इस डिस्कशन में ये जो नोटिफिकेशन है इसके इंपॉर्टेंट क्रेडेंशियल के बारे में हम डिस्कस करेंगे। Now we begin with the very first thing that the important dates. 1 जनवरी 2024 नया साल शुरू होते ही नोटिफिकेशन आउट की गई है और 5 जनवरी से फॉर्म ऑनलाइन अवेलेबल हो जाएंगे, आप जाकर ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं। और इसकी लास्ट डेट जो खास तौर पे याद रखनी है वो है 31 जनवरी 2024। Last date is not preferable कि आप उसी दिन जाकर ये अपना फॉर्म फिल करें। जाहिर सी बात है कि सर्वर हैवी हो जाता है कई बार, 19 21 एक चूक की वजह से अगर फॉर्म ना फिल हो पाए, कोई कमी रह जाए तो फिर एक बड़ा लॉस देखना पड़ता है, हम एग्जाम में अपीयर नहीं हो पाते हैं। तो लास्ट डेट की इंतजार में ना रहें, उससे पहले जल्द से जल्द अपना फॉर्म फिल कर दें। Now we move to the actual vacancies. अब देखिए इस नोटिफिकेशन में एक इंटरेस्टिंग जो चीज़ देखने को मिली है वो ये है कि 129 एक्चुअल वैकेंसीज के लिए नोटिफिकेशन आई है और साथ ही कुछ एंटिसिपेटेड वैकेंसीज की बात कर रहे हैं। Now when we come to the actual vacancies, तो 129 नंबर आप याद रखिएगा, जिसमें 77 अनरिजर्व्ड पोस्ट हैं और इसके अलावा जो scheduled caste for Haryana, backward classes of Haryana, backward classes B of Haryana, economic weaker section and other reserved classes के लिए यहां पर सीट्स आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन इसमें नोटिफिकेशन के अंदर जो एक इंपॉर्टेंट चीज है वो है एंटिसिपेटेड वैकेंसीज। 45 सीट्स पर एंटिसिपेटेड वैकेंसी के नाम पर नोटिफिकेशन जारी की गई है। Now what is the concept of anticipated vacancies? कई बार आपने सुना होगा कि एक नोटिफिकेशन आई, बाद में उस नोटिफिकेशन को गवर्नमेंट ने विड्रॉ कर लिया और सीट्स को बढ़ाकर फिर से नोटिफिकेशन जारी की है। तो ये होता है कि गवर्नमेंट एंटिसिपेट कर रही है कि हमें कुछ और जजेस की भी जरूरत पड़ सकती है, लेकिन we are not very much sure. तो ऐसा करते हैं कुछ सीट्स को एंटिसिपेटेड रख देते हैं। तो टोटल 174 के अगेंस्ट हम रिक्रूटमेंट करेंगे, लेकिन इन केस अगर हमें जरूरत नहीं हुई इन 45 सीट्स पर जजेस को रिक्रूट करने की, तो फिर इनको एक्चुअल वैकेंसीज में काउंट नहीं किया जाएगा। But ultimately this is about 174 vacancies, जिसमें से 45 anticipated and rest are actual vacancies. Now we move to three stages examination है। As we know that preliminary examination होगा, फिर मेंस जिसमें मल्टीपल एग्जामिनेशन होंगे, टोटल छह पेपर हैं और प्री टोटली ऑब्जेक्टिव पेपर होता है। मेंस आपको लिखना होगा जैसे कि आप अपने ग्रेजुएशन में आंसर राइटिंग करते थे। And ultimately the culmination point will be the interview. So interview is more about personality test. Now we come to the important credentials और जिनका प्री में जाते वक्त हमें खास तौर पर ध्यान रखना होगा। टोटल 125 क्वेश्चन का प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होने वाला है और हर question will be carrying four marks. तो अल्टीमेटली 500 मार्क्स का टोटल प्री एग्जामिनेशन होने वाला है। याद रखें 125 क्वेश्चन इसके अंदर होने वाले हैं। Then negative marking is also there. हर एक गलत आंसर के लिए 0.8 मार्क्स कट किए जाएंगे। That means one fifth negative marking इसके अंदर रखी गई है। तो एक तो इंपॉर्टेंटली याद रखें, वन फिफ्थ नेगेटिव मार्किंग के साथ ये पेपर चेक होने वाला है, तो हमें ज्यादा रॉन्ग क्वेश्चन करना सूटेबल नहीं है एग्जामिनेशन के अंदर। सो, जिसको कहते हैं कि वेल लेफ्ट, जो बहुत ज्यादा ऐसे टिपिकल क्वेश्चन है तो लक आजमाने की वहां पर जरूरत नहीं होती है। Now we come to this thing, A B C D E, पांच ऑप्शन होने वाले हैं। मतलब ए बी सी डी में तो आपको अपना आंसर मार्क करना है, लेकिन अगर आप उसको वेल लेफ्ट करना चाहते हैं, उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करना चाहते हैं, उस सूरत में भी आपको ई जो सर्कल होगा उसको ब्लैकन करना होगा। नाउ ये ब्लैकन करना इसलिए भी लाजमी है कि अगर किसी भी कैंडिडेट ने ओवरऑल टेन परसेंट जो कि बनता है तेरह क्वेश्चन, आई रिपीट, अगर किसी भी कैंडिडेट ने अपनी ओएमआर शीट पर तेरह क्वेश्चंस को मार्क नहीं किया, पांचों के पांचों ऑप्शन नहीं भरे हैं, तो फिर उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अब फर्क नहीं पड़ता है कि आपने बाकी सारे क्वेश्चन चाहे सही कर दिए हों, लेकिन आपके मार्क्स काउंट नहीं किए जाएंगे। सो इस फेर में ना पड़े कि मैं आठ छोड़ूं दस छोड़ूं, उनको गिनने थोड़ी हम बैठेंगे एग्जामिनेशन के अंदर। तो बेहतर ये रहेगा आप अपनी प्रैक्टिस के दौरान ही इस चीज़ को इंश्योर करें कि आपको सारी ऑप्शंस फिल करनी है। जो आप अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं क्वेश्चन, उसमें आपको ई ऑप्शन को ब्लैकन करने की प्रैक्टिस अपने प्रैक्टिस सेशंस के दौरान ही कर लेनी चाहिए। Now we move to the syllabus part. सबसे पहले प्री की अगर हम बात करें तो प्री का मेजर सिलेबस डिपेंड करता है अपॉन द मेन सिलेबस। जैसे सीधा सीधा लिखा गया है नोटिफिकेशन में कि जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होने वाले हैं प्री एग्जामिनेशन के लिए, shall be from the syllabus of main examination only. तो अभी हम आगे मेंस एग्जामिनेशन में देख लेंगे पेपर वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, क्योंकि छह पेपर टोटल है। And then we come to के एडिशनल प्री में क्या हो सकता है, तो it is about national and international current affairs, और साथ ही इंडिया की लीगल या कॉन्स्टिट्यूशनल या गवर्नेंस और इसकी जो भी हिस्ट्री रही है, या कैसे कैसे कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हुई है, जिसमें चार्टर एक्ट्स हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट्स हैं, इस तरह की चीज़ों पर सवाल आ सकते हैं। साथ ही कैंडिडेट की एनालिटिकल रीजनिंग और एप्टीट्यूड को चेक करने के लिए भी कुछ सवाल होंगे। एज पर द नोटिफिकेशन जो स्टैंडर्ड रहने वाला है वो लॉ ग्रेजुएशन में जिस तरह के सवाल आते हैं उस स्टैंडर्ड के क्वेश्चन इसमें प्रिस्क्राइब किए गए हैं। Now we move to the more important part कि भाई डिटेल में देख लेते हैं आखिर सिलेबस में क्या है। जैसे हमने बात की कि प्री का सिलेबस डिपेंड करता है मेंस के ही सिलेबस के ऊपर। Now we know it is all about majorly about the legal knowledge. Then we come, paper 1 is about civil law, paper 2 is also about civil law, paper 3 is criminal law, and then comes the English and Hindi paper. Now we come to paper 1, that is civil law 1. तो ऑब्वियसली इसके अंदर सबसे ज़्यादा वेटेज आमतौर पे मानी जाती है सीपीसी की, कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर यहाँ पर होगा। इसके अलावा पंजाब कोर्ट्स एक्ट है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, इंडियन पार्टनरशिप एक्ट है, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट है, देन एसआरए है, specific relief act, Indian evidence act and Haryana urban control of rent and eviction act of 1973। So majorly जो आपका पेपर 1 सिविल लॉ 1 है, this about CPC and mercantile law, क्योंकि उसके अंदर कॉन्ट्रैक्ट एक्ट और आपको एसआरए और सेल ऑफ गुड एक्ट्स ये सारे देखने को मिलेंगे। अच्छा, इसमें गनीमत रही है कि इंडियन एविडेंस एक्ट को ही मेंशन किया गया है, जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम पारित किया गया है उसको सिलेबस में नहीं रखा गया है। Now we come to paper 2, that is civil law 2, and that is majorly about the family laws. So it comes with the Hindu law, the Mohammedan law, then the customary laws and law of registration and limitation. And finally we come to paper 3, that is related to criminal law, and again here it is IPC, CRPC and Indian Evidence Act. Again I am reiterating the point, जो तीन क्रिमिनल लॉ लेके आए हैं जिसको प्रेसिडेंशियल असेंट भी मिल चुकी है, जैसे आईपीसी को रिप्लेस करने के लिए है भारतीय न्याय संहिता, सीआरपीसी को रिप्लेस करने के लिए है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता, और तीसरा जो इंडियन एविडेंस एक्ट को रिप्लेस करने के लिए है भारतीय साक्ष्य अधिनियम। इन तीनों को अभी सिलेबस के अंदर नहीं लाया गया है। Primarily it is about the laws जो पहले से चले आ रहे हैं, IPC, CrPC and Indian Evidence Act. And then comes obviously the English and the Hindi paper. So English traditionally 200 marks का क्वेश्चन होगा जिसमें आपको ऐसे राइटिंग की जरूरत पड़ेगी, प्रेसी राइटिंग की जरूरत पड़ेगी, वर्ड्स एंड फ्रेजेस हैं इसके अंदर, कॉम्प्रिहेंशन है, करेक्शंस हैं, और फिर इसी तरह के फॉर्मेट को रिपीट किया जाएगा हिंदी पेपर के अंदर। तो इसमें भी आपको ट्रांसलेशन मिल सकती है। इसके अलावा explanation of Hindi passage into prose and poetry और कॉम्पोजिशन है जिसमें एसे, ईडियम, करेक्शंस एटसेट्रा चीजें होंगी। सो, यहाँ पर यह जरूर याद रखें, जब हम पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 की बात कर रहे हैं तो ये दो दो सौ मार्क्स के होंगे। I repeat, जो लीगल नॉलेज वाले आपके पेपर हैं Civil law one, civil law two and criminal law, ये 200 मार्क्स ईच का पेपर होगा। And when we come to English question paper, ये भी होने 200 मार्क्स वाला ही है, जिसमें इन्होंने बाइफर्केशंस कर दिए हैं, जैसे कि 100 मार्क्स का एसे रख दिया गया है, फिर प्रेसी 25 मार्क्स रखे गए हैं, इसके अलावा वर्ड्स एंड फ्रेजेस 25 मार्क्स का, देन कॉम्प्रीहेंशन 25 मार्क्स हैं और साथ ही करेक्शंस 25 मार्क्स हैं। तो अल्टीमेटली इसका भी अगर आप टोटल करें तो इंग्लिश जो पेपर है ये 200 मार्क्स का होने वाला है। And finally we come to Hindi, ये 100 मार्क्स का पेपर होगा, जिसमें फिर से ट्राइफिकेशन किया गया है कि 20 मार्क्स का चलिए आपको पैसेज की ट्रांसलेशन आ जाएगी, then explanation of Hindi passage in prose and poetry 30 marks का हो जाएगा, और finally the composition that is the essay, the idiom and correction part, वो 50 मार्क्स का। So ultimately the sum total becomes the 900 marks. Now we come 200 marks का ईच तीन पेपर होंगे जो आपके लॉ के पेपर हैं। देन इंग्लिश का पेपर भी अल्टीमेटली 200 मार्क्स का है। हिंदी के पेपर में आपको 100 टोटल मार्क्स मिलेंगे जो सारे के सारे आपकी मेरिट में ऐड होने वाले हैं। Now we come to the third stage, viva voce, and this is as per the notification. This is not very much about your intelligence or knowledge. जैसे इंटरव्यू के बारे में हम ये जानते भी हैं कि भाई जो बोर्ड आपका इंटरव्यू लेने बैठा है वो ये नहीं है कि आपकी अब नॉलेज के पीछे, उनको पता है आप प्री क्लियर करके आए, आप मेंस क्लियर करके आए हैं। Now they are not very much interested in your knowledge section और इंटेलिजेंस सेक्शन। अब वो आपकी पर्सनैलिटी को जानना चाहते हैं। भाई प्री क्लियर किया है, मेंस क्लियर किया है तो आप इंटेलिजेंट भी हैं और आपको नॉलेज भी है, तभी वहां बैठे हैं। तो रादर जो आपका इंटरव्यू ये एक पर्सनैलिटी टेस्ट के तौर पे होता है, जजेस लाइक क्वालिटीज आपके पास हैं या नहीं, उन पर ज्यादा फोकस होगा। एंड देन ये भी याद रखें कि 200 मार्क्स हैं इंटरव्यू के लिए। अब चलते हैं इससे भी अहम क्रेडेंशियल को जानने के लिए कि आपको एग्जामिनेशन के अंदर ओवरऑल और हर सब्जेक्ट में मिनिमम कितने मार्क्स ऑब्टेन करने हैं जज या मजिस्ट्रेट अपॉइंट होने के लिए। सो, याद रखें रिजर्व कैटेगरी के लिए ये बेंचमार्क है 45%। मेंस में जो भी टोटल मार्क्स हैं उसके अगर 45% कोई कैंडिडेट अचीव नहीं करते हैं तो उनको इंटरव्यू कॉल नहीं आएगी। हम रिजर्व कैटेगरी की सीट्स के बारे में ये क्रेडेंशियल स्टैब्लिश कर रहे हैं। इसके बाद जब आती है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तो ये बेंचमार्क है 50% का। सो अगर अनरिजर्व अनरिजर्व्ड जो सीट्स हैं उन पर आप कंटेस्ट कर रहे हैं तो मेंस में ओवरऑल मार्क्स के 50% मिनिमम आपको अचीव करने होंगे, तब इंटरव्यू कॉल आएगा। तो ये तो हुआ कि ओवरऑल आपको क्या अचीव करना है। और फिर आता है पर सब्जेक्ट आपको क्या मार्क्स मिनिमम अचीव करने हैं, तो पर सब्जेक्ट ये है 33%। सो याद रखें जो भी हमने छह पेपर की बात की है इसमें मिनिमम 33% होंगे तब मार्क्स एड ऑन किए जाएंगे, अदरवाइज फेल कर दिया जाएगा। और ओवरऑल जितने भी टोटल मार्क्स हैं मेंस के, उसमें अनरिजर्व कैटेगरी को 50% मिनिमम हासिल करना है और अगर कोई कैंडिडेट रिजर्व सीट पर कंटेस्ट कर रहे हैं तो उनको मिनिमम 45% अचीव करना होगा। फाइनली एचपीएससी ने बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी जुडिशियल aspirant candidates के सामने प्लेस इन की है, तो इस मौके को हाथ से नहीं जाने देना है। और ख़ासकर 174 नंबर की वैकेंसीज, मतलब आम तौर पे मीडियोकर स्टेट्स में आपको इतने लार्ज नंबर की जुडिशियल एग्जामिनेशन की वैकेंसीज देखने को नहीं मिलती हैं। सो, एक सही दिशा और दशा में आप तैयारी करें और 100% सक्सेस आपके हाथ में होगी। और इस नोटिफिकेशन या इस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आपको किसी भी तरह की हेल्प की ज़रूरत है तो feel free to contact us at any time. That will be all. Thank you, thank you so much.